आज हम नवम पक्षाय के अंतरगत परिक्षव प्योगी जो गद्यांश हैं, पद्यांश हैं, नाट्यांश हैं, उनसे उन पर आधारी जो प्रश्णोत्तार हैं, आज उनको पढ़ेंगे और समझेंगे, चली आईए पढ़ते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं, इस प्रकार के जो गद्यांश हैं, वो परिक्षाओं में तूछे जाते हैं जैसे दिया पुरा कश्रित ग्रामे एका निर्धना ब्रद्धा इस्तिने वसत, तस्या चा एका दोहिता अभिनम्रा मनोरा चासीत एक दावार माता इस्थालियं तांडुलां मिक्षिप पुत्रिमाधि सत, सूर्य तपे तांडुलां खविब्या रक्षा जैसे कि आप जानते हैं कि किसी मतलब जो ग्राम में एक जो ब्रद्धा महिला जोस्त्री रहती थी और किस प्रकार से मतलब उसकी एक बहुत अच्छी मनुहर जो थी बाली का थी और एक बार वो क्या करती है अपने जो चामल है उनको सुखाने के लिए और बाहर मतलब भेजती है कि बच्ची को कि आप रखकर क्या हो ताकि वो चामल सुखे वो पक्षियों से उनकी रक्षा हो लेकिन क्या होता है कि उसी प्रकार से वहां पर एक बहुत अच्छा स्वर्ण चऑन का मतलब पक्षे और रुष कर्णा क्यों करते हैं मतलब उसको मत खा और क्यों क्यों निखाए को रहा है इसके जो प्रश्ण है जैसे पूरा कश्मिशित ग्रामे का निवसत तो यहां पर देखे उत्तरा कि पूरा कश्मिशित ग्रामे एका निर्दना ब्रद्धा इस्तरी निवसत तो इस प्रकार से इसका क्या है फिर है दूसरा तस्या दूहता की दृशी आसी है ना तो इसमें क् का समूध्य तस्या समीपम अगच्छत तो एको विचित्र का का समूध्य तस्या समीपम अगच्छत बाली का किन करतुम अरापधा बाली का रोधुम अरापधा नैता द्रिशह नाधन एता द्रिशह नैता द्रिशह इती पदस्य संदी विचित क्या हैगा नेता दृशह नाधन एता दृशह चली अब इसी प्रकाश सूर्यदा पूर्मेव सात अत्रो पास्ता ब्रक्षो परी बिलोकिसा आश्यर चकिता संजात यत स्वाण मया प्रसादु वर्तते यदा काकाशित्वा प्रबुद्ध स्तदा तेन स्वर्ण स्वर्ण गवाक्ष तात कतितं अहां बाले स्वामगता तिष्ट अहां तत्वत्व कृते सोपानम अवतार्यामी तत्त्य स्वर्णमें रजत्में ताम्रमंबा अवदत अहम नर्धरातु दुहितासमी इसलिए ताम्रसोपानेव आगमश्य यामिपरम स्वर्ण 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 भवनम आरो मतलब जब वह उसके चामल भूँ खा लेता है तो वह इस प्रकार से पूशती है कि बाई जब जाती है वो बुलाता है सोने का कुष्ट तो उसके स्वर्ण मेहल प्रसाद्य मेहल को देखके आश्यर चकित हो आती है और वह उस से पूशता है कि आप ताम्र के स्वर्ण में या रज़त में किसमें मतलब आपको जो भोजाने वो किसमें दें वो कहती मैं निर्धान हूं तो मुझे आप तामर में दें लेकिन वस किसमें देता है सोने के मतलब जो थाली उसमें खलाता है प्रश्न है सा कतम आश्यर चकिता संजाता है सा ब्रक्षो परी विलोक्य आश्यर चकिता संजाता का सहित्वा प्रवुद्धा का का सहित्वा प्रवुद्धा सा कदा तत्रो पस्ता सा सूर्यदार पूर्वेत तत्रो पस्ता सा केन सोपानेन स्वन भवनम आरोद सा स्वन सोप तो इसमें देखे बी उपसर्ग है लोग जो है धातु है और यक्ष प्रत्या है ठीक चलिए अस्ती हिम्बान नाम सरवभूत रत्न भूमी नगेंद्र तस्य सानोपरी विभाति कंचन पुर नाम नगरम तत्र जीमूत केतू इती श्रीवान विद्याधर पती बसती तस्य ग्रहुद्धाने कुलक्रमाघात कल्पतरू इस तार राजा जीमूत केतू सतफ कल्पतरू महार इस प्रकार से जो कंचन पुर्णम नाम का नगर था हिम्बान एवं सर्व भूरत्न भूतिवान अगेंद्र जो मतलब राजा जो कल्प जीमूत बाहन वाले इसमें दिया हुआ है किस प्रकार से वो दान वीर और किस प्रकार से मतलब वो गुण संपन्थ तो इस प्रकार इसके जो प्रस्म है वो क्या हे सर्व रत्ने भूमी किम नाम नगेंद्र थी देखिए यहाँ पर सर्व रतने भूमी हिंबान नगेंदरस थी तससानो उपरी किम नाम नगर मतला कौन सा नगर था तो तससानो उपरी कौन सा नगर आएगा कंचनपुरम नाम नगर विभाती तत्र कह वसती वहाँ पर कौन था लूसरा得 ड्लिध्या भीक्र टाइंटर यप N. Runwar Yuquet । 3. सणाल नकूंसे ईंना से सहारा ड्लाच जीमूत के तू जीमूत महनमद पुत्रपापनूत। इससे तहा इतिपदाश्य प्रकृति प्रत्यम्चा प्रत्रकृूर। तो जो है इस्था धातू है यहां पर और तो प्रत्या है। अब यहां देखे भ्रांत कश्चन बाला पाठ शाला गमन बेलां फीड़म अगच्छत किन्तू ते यह भ्रांतो वालक बाले पाठ का यह जो है गध्यांश है कि किस प्रकार से वह बच्चा अभ्धामित होता है और किस प्रकार से वह मतलब बिद्जालय ना जा करके और वहा पुस्तक दासा अहम्तू आत्मना बिनोध स्चामी संप्रती विद्यालम गत्वा भुया पुद्धा सुपाधा से मूखे द्रिष्टम ने विक्षामी एत निकृष्ट निस्कृष्ट वासिना प्राणा एमा बैस्याह संतु इती प्रश्न के आएंगे का पाठ साला बेला तैयाम प्रिडहत्यू अगक्ष्चल क्या दिया है इसां कालंग विकेसुना उपलंब थे शुना उपो लब्धैमाना आसीट पेकुत्र गमनाय तवर्माना अववन तो दे जलाए गमनाय तवर्माना अववत फिर है भूया और कृध्धस कर से मुख कंद्रिष्टूम नयव एक्षामी इस्मृत्त्ति अस्मासिन पदे प्रकति प्रत्य क्या आएगा देखिए स् कि आप यहां पर देखिए यहां से जो दिया है वह है पध्यांश क्या है यह जे दिये हुए मैं निनादय नभी नाम ये वाणी भी नाम रदू मधुल्गाय गीतं ललित नीथि लीना मदुर मंजरी पिंजरी भूत माला बसंते लसंती सर्चारताला कलापा ललित कोफिला प्रयाप्ष्ण समझ यजरख ऑवनी लिनाम के गई नहें हो दोई को कैसी सो सब्सक्राप्ष नोद er यह संसी साखिए जाने मतलब इस और करते मेलाम के पती मतलब करते हैं मेलेड़क की मला थे श्रैर यौण देगर के करते मिलेड़कों वानी मिती पदस्य विभक्ती वचनम लिखत तो क्या आएगा देखिए जो वीणा मिती पदस्य विभक्ती है तो वीणाम का क्या आएगा विभक्ती है दुतिया और जो वीणाम का जो मतल़ इसमें दिया बचन तो बचनम आएगा एक बचन आप देखे दिया है यतनीन किम रक्षित तो क्या है यतनम ब्रक्षित गिम एती याती चा विथतता चीना कथम तो क्या जाएगा यहाँ पर यतनें तृतिया विभक्ती और कौन सा बचन है एक बचन अब यहाँ देखे दिया है पिवन्ति नद्या स्वामेव नखादंती फलानी ब्रक्षा नादंती सस्यम खलू वारी वाहा परोपकारसताम विभूतया इसमें दिया हुआ है कि किस प्रकार मतलब जो ब्रक्षें स्वाम क्या नहीं करते हैं नदियां क्या नहीं करते हैं लानिनह ख्ळनती दोग्रकराव करों का स्वाम या यांनीती पधां संदीशंद सथी आ chill आरंभ गुर्वी चणिये क्रमेण लब्धी पुरा ब्रद्धी मतीच पश्चा दिनस्य पूरबार्द परार्द बिनना छायव मेत्री खल सज्णा नाम। प्रश्ण देखिए आरभ बुर्भी क्रमेन कथम तो कहां पर आएगा आरभ बुर्भी क्रमेन चैनी पुरा लब्धी पश्चात की द्रशी तो पुरा लब्धी पश्चात ब्रुद्धी मती चायेव खल सज्जना नाम कें तो चायेव खल सज्जना नाम मेत्री कस से पूर्बार्द परार्द विन्ना चायव मेत्री तो धिनस से पूर्बार्द परार्द विन्ना चायव मेत्री चायव इती पदस्य चंदी विच्छेत कृत्वा संदे नामली खत्र क्या जाएगा चायव चाया धन एव गुड़ संदी आप यहां पर है नात्यांश ये क्या आ जाएंगे यहां पर नात्यांश ठीक है न तो नातैक्च में यहां आ जाएंगे ये नाच्ट्यांश चंदना संपादय प्रसादी चादेई मली का अत्र पूजनम ना भविस्यति अहम स्वास्थी भी सहस्वा प्राता है काशिविश्वनात मंदरिम प्रतीगमिस्यामी तत्र गंगास्नानम धर्मयात्रांच वयम करिश्यामा यह जो है गोदोहन अम्माले पाट का जो नाट्यांश है और इसमें जो मली का है वो लड़ू बना रही है बेशन के उसका तो जो चंदा ने उसका जो मतलब पती है वो क्या बोलता है कि अरे बहुत अच्छा लड़ू है और खाने के लिए तो गोद करती है कि अभी रुको रुको क्योंकि यह जो लड़ू है वो मैं पूजा कीनिमित रही हूं और इस प्रकार से उनको रोबती है और फिर वह बोलती है कि मैं सुभय सुभय मतलब काशी विश्मनात मंदिर अपनी सत्यों के साथ जाओंगी वहां गंगा इसनान करूंगी धर्मयात्रा मतलब करूंगी तो इस प्रकार वह कहते हैं आये मोधकानी ने चंते ती का इतती मास प्रसा एतानी कानी मा इसरा इतानी मोधकानी आहांगी लोल उपतां किम कर माक्शमाया जृताम के प्रकते आक्श्मत्लाव अपनी जीब पर कंट्रोल नहीं कर पारहा था मोधकानी की मर्त सती मोधकानी पूजा निम्powerna यहनि하는데 लोध्डू फिर है दृष्टिवा इत्यस्मिन पद आ प्रकती प्रत्यय चाप्रतक प्रतक कुरूँद। तो दृष्टिवा का आएगा दृष्धातु है और त्वा प्रत्यय प्रत्यम्चा। एक और है यहां पर ये भी नाट्यांश है तपोदत्त है अहां मस्मी तपोदत्त है वाले प्रिप्त चर्णई, क्लेश, मानो अपी विद्याम, नाधित, वासनीम, तस्मात, सर्वे, कुटुंभी, मित्रई, ग्यातिश, गर्भी हतुमा उर्द्वानिश्व अहां विदे कि मिदम मया कृतं कि दिशी दुरवद्धी आसीत कदा एत दपीना चिंत कमत परिधानेईर, लंकरारीर, भुशितो अपीना सोविते, नरो निर्मानी गोभीव तभायाम यदी वा ग्रहे आप देखिए यहां प्रशन दिया कि अहां का अस्मी, अहां तपो दत्त है अस्मी, ठीक है? कदा पित्रचणो क्लेश मानो अपी विद्याम नाधित वास्मी, बाल्ली पित्रचणी क्लेश मानो अपी विद्याम नाधित वाच्णी, क्या जायेगा बानस्मी फिर है कि सर्वे कुटुम्भी मित्रई ग्याती जनेश कथम अवन सर्वे कुटुम्भी मित्रई ग्याती जनेश गर्वितो भवनां नरहा तीदिशी सभाया म्यदी वाग रहिना शोभते नरहा निर्माणी गोभीव सभाया म्यदी वाग रहिना शोभते निर्माण की गोभी व इत्यस्य पदा संधी विच्छत कृत्वा संधी नाम लेकर तो देखिए यहां पदिया निर्माणी गोभी धन इव कौन से संधी आएगी दीर्ग संधी आप देखिए यहां आपठित गध्यास दिया हुआ है हमें हमेशा सरी का भ्यान रखना चाहिए और हमें क्या करना चाहिए इस प्रकार जो पेट की जितनी ही मतलब शरीर की जितनी भी कति विद्यां है वर्याम करने से क्या होती है अच्छी होती है इस प्रकार हमें ब्याम करना चाहिए प्रश्न देखिए क्या है अब देखिए यहाँ पत्तर वयाम लाभा, धर्मा से प्रतम साधनम की मस्ती, धर्मा से प्रतम साधनम सरीरम अस्ती, फिर है किदिश्रम उद्रम वयायें संकोष्रम गच्छती, परिवरद्धम उद्रम वयायें संकोष्रम गच्छती, फिर दिया है असे गध्यां समसारे, है , दो जाहिन की ब्याम से सबी जनों को का करना ड़ाहिएु है। फीर है घच्छनतीपदे 《दातव》, घच्छनतीपदे में का फिर में कौसी धात है complaints गम धात है Давumad क्य्लिजद्ग था संचार भनती तो ब्यायाम स्रीर सब्धद्च रक्तम- में पड़त है dedans तो कह धना आपी चलिए अब देखे दूसर यहां पर जन्ली जन्भूमी स्वर्गदपी गरिसी जन्मी जन्भूमी स्वर्गात उतकृष्णास्ती है ना फिर सालो का नाम सरंदायनी विविधग खाद्यपदार्थ प्रदायनी सरुहारा लीला भूमी चास्ती व्यदिक व्य प्रश्ण दिये हुए है अब इनके जो उत्तर है जन्मी जन्भूमी कस्मात गरिसी जन्म भूमी जो होती है उस्वर्ग से भी ज्यादा सुन्दर होती है स्वर्ग से भड़ी होती है इस प्रकार मैंने आपको गध्यांश प्रद्यांश प्रिक्षाओं में पूछे जा सकते हैं आते हैं परिक्षाओं में उनको पढ़ाय समझाए आप इनको बहुत ध्यान पूरक पढ़ेंगे वह स्वर्ग